है इनीशाल ओर में जिस तरह की बल्ले बादी रोई शर्मा करते हैं टेनिस कर्केट में वो रोल इस सिजन में चाहे अलंडिया के कर चाये गिरामींचा सिटी ये देखे बाइखों का मेला बाइखों का रेला बाइखों का शोरूम गिन जाए बाच पास शिच्रट कंची मैच यह दिपेश माली को सामना करेंगे प्रतिक पाडिल पहली गेंग पहली गेंग को लॉप कर दिया लोगा पे खिलारी बड़ी मचली जाल में फस्ती वी प्रतिक पाडिल शुनने पे आउट गावागावात में तो इमान पसलाई दादाल यमनान लखो दिलाची वन लाइजान अजय इस दसेट बैक इसे बढ़िया शुरुवाद गेंबास नहीं दे सकते अपने टीम को दीपेश माली पहली गेंगें आमंतरित किया बड़े स्ट्रोक के लिए सामने फीलर रखाता और यह बहुत ही निराशा जनक शुरुवाद है प्रतिक पाटिल के लिए और टेमबवली टीम के लिए पहली गेंग पर ट्रम काट खिलाडी प्रतिक पाटिल आउट आपका कहना है कि जो ट्रैप बीचाय था उस ट्रैप में फस गए प्रतिक पाटिल निच्छी तिरूप फाइवन फाइवन टेमबवली टीम टॉस हारने के बाद पहले बलेबाज ही करती हुई सेकेंड राउन के इस मैच में एक पीरा मानकुली के सामने मानकुली टीम ने इस टौर्णामेंट में हमेशा अच्छा प्रदर्शन किया है ये भी हम नहीं भूल सकते हैं पिछले लारी हैं और तालू का किर्केट में आतीज कोडविन दे और अधित्या भूर दो ऐसे बैटर हैं जो फूल बहुत अच्छा लगाते हैं आते ही खेलने की कोशीच बले के अंदर लगी है गेन थोड़ी नीची भी रही ती टिपा खाने के बाद किसमत वाला रन जहां बाउ बले बास थोड़े भागिशाली रहे है कि गेन स्टम्स पर जाकर टकराई नहीं राइट आम ओवर दी स्टम्स बढ़िया गेन क्या आप बोलिंग करें दिपेश माली लगातार हार्ड लेंड गिंदे कर रहे हैं और बले बास उको मौका नहीं दे रहे हैं कमाल की गेन थी शार्प इन कटर अच्छे गती के साथ भी गिंद्बाजी करते वे दीपेश माली सटीक लाइन और लेंद पर गिंद्बाजी देखने को मिल रही है डगर आसान नहीं है जस्ट्प एलेवन फाइवन फाइवन टेंबली के बले बासों के लिए लाइन अफ मानकोली परेश गोराट करने स्टम्स की तरफ एटैक करने का प्रयासता आपकी बार दिपेश माली द्वारा फुलर लेंद की गेंती लेकिन कलाईयों का कलात्म कुप्योग एफटलेस फ्लिक शॉट लाज जवाब टाइमिंग के साथ के लावा स्ट्रोग डिप स्क्वेर लेक बां नाम एक्वीरा मनकुली के बीच दोनों टीमें बड़े बड़े स्टार से भरी वी है दिपेश माली और परेश गोराटकर को इस मर्दबा पुल किया है पीछे खिला रिया है इन फ्रेंड आप दे स्कॉार मिट्विकेट पे कोई गलती नहीं और परेश गोराटकर को भी च और यह थोड़ी से अंदर की तरफ आ रही थी लेकिन बल्ले के बीचों बीच ले नहीं पाए उच्छाल काफी अच्छा था इस गेंड में जिसके चलते थोड़ी सी टॉप अफ़ बैट लगी ती उचाही ज्यादा रही विनित माली गेंड के नीचे थे और इस तरह के प्रिमियर लीग पकड़ा था उन्होंने लॉंगान पे जब वो कैच लिया गया था अराफ शेक का जी हाँ वो दो दोवर का मैच और आखरी गेंड पर बड़े हिट के आवशकता थी इस ट्रोग भी बढ़िया खिला गया था लेकिन विनित माली ने कमाल का कैश लपका था बिल्कुल साइट स्क्रीन के सामने बहुत दूर से भाग कर आये थे तो कैच इस बहुत अच्छे लपकते हैं बले बाजी गेंड बाजी भी बहुत ही बेतरीन अंदाज में करते हैं विनित माली पहला वर इस समय प्रगती पर अभी एक गेंड पहले वर में शेश है और वाइड याड करती बले बाज बीट विकेट की पर भी एक रन आता हुआ क्या संसेशनल ओवर रहा है मापे दिपेश माली का कुल मिला कर बाई का एक रन मिला कर हाट रन और दो विकेट आधिये प्रौन बाबड़े आये नहीं बैट्समें लेकिन जुम्मेदारी बरती कप अधित्या बुईर की निची तिरूप से अधित्य के कंदों पर बहुत बड़ी जिम्मेदारी आन पड़ी है क्योंकि दो मेहतोपुन बलेबास दोनों भी सलामी बलेबास पहली वर में आउट हो चुके है वैसे में यहाँ पर आधित्य को चाहिए कि एक कपतानी पारी खे है जो कि एक युवा खिलाडी है और अपनी प्रतिवा यहाँ पर सीथ कर सकते हैं कि नैवर लेकर विनित माली लोडा एंट से तैयार होते हुए मानकोली एक्स्प्रेस कमाल की खिलाडी रहे है पिछले दो-तीन सालों का यदि हम क्रिकेट देखे तो विनित माली ने काफी प्रभावित किया है अपने खेल से कि दर्शकों से खचा खचा भरते हुए स्टैंट्स क्योंकि एक विरा मानकोली खेल रही है क्योंकि जस्वी एवन फाइवन फाइवन टेम्विन टेनिस क्रिकेट की दो बलशाली टीमें इस बार फ्रंट फूट को गेंद के लाइन से अलग करते हुए प्रहार किया था जोर्दार लेकिन बले की बीचों बीच ले नहीं पाए अलाकि सिंगल लेने में काम्याब बलेबाद रोहन का खाता कुलता हुआ इस सिंगल की चलते टीम का स्कूर नौरं दो विक्तों के न तो फिर फ्रंट फूट पर खेलना जरूरी हो जाता है उसको अब बैक फूट पर खेलोगे तो फिर मुश्किल रहेगा यहाँ पर हवा में खेल दिया है अदित्य बोहिर ने फील्डर पीछा कर रहे हैं गेंद का ओ जबर्दस कैच कमाल का कैच डीप एक्ष्ट्रा कवर से खिलाड़ी लॉंग पर पहुंचे आतिश माली और आतिश माली ने कमाल कर दिया है अदित्य भूहिरा उट देखिये मानकुली के सबसे अच्छा आउट फिल्ड के खिलाड़ी आतिश माली जजमेंड डिकिये जब कैच हवा में था वो अपने दाईयों रहे थे आज जो मा रहें वो बहुत तीक है अलागे काफी जगे दीतियो मां पे बैक फूट पे जाके पंच किया था दूर से दिस इस दा एक्सलेंट एक्सलेंट टेकन फ्रम आतिश माली देखिए मिड़ाव से भी फिल्डर पीछे भाग रहे थे मैं उस फिल्डर को देख रहा था लिकिन अ इचानक वहाँ पर पिच्चर में आगे डिप एक्ष्ट्रा कवर से आतिश माली घजब का क्याच लपका है उन्होंने बहुत दूर से गेंद के नीचे पहुंचे थे जबर्दत जज्जमेंट और सुरक्षित हातों की जोड़ी भी दिखाते हुए समान निया कनेश केनी सा शिवम भुईर साब मानकोली के युवा सरपंच भी इस मैच का लुथ पुटाते हुए उनके साथ अन्य महमान सभी का हर्दिक स्वागत है नौ पर गिरा है टेमबली टीम का तीसरा विकेट पारी लड़कडाती हुई पारी चर्मराती हुई इस महतुपुन मुकाबले में टेमबली की ने बलेबाज अलताफ शेक खत्रों के खिलाडी है पर इस्तितिया कैसी है घेंदबाज कौन सा है इन चीजों का जाधा असर अलताफ के बलेबाजी पर वैसे तो पढ़ता नहीं है लेकिन आज देखना है क्या सूच के साथ वो मैदान में आये है किस तरह से आगे लेकर जाएंगे और इस बार कटर थी जल्दी खेल बैटे थोड़ा सा अतरिक उचाल भी देखने को मिला और कटर बहुत बढ़िया डालते हैं भी नितमाली यह सर आजे लेकिन इस पूरे सीजन को हम देखते हैं तो अलताफ शेक भी बहुत अच्छे टच में यह दे जादा कटी थी गेंट अपड़ने के बाद अंदर की तरफ कमाल की गेंटी विनितमाली की इस बार टर्न कर दिया है गेंट को बले की थोड़ी सी अंदर लगिए डिप स्क्वेर लेक पर प्रोटेक्शन है ज्यादा रंस मिलने वाले नहीं है एक ही रन सिंगल से खाता कुल करता हुआ अलताफ शेक का अरब टेम लिटीम का स्कूर तोर्यंकों में प्रवेश करता हुआ दस रंतीन विक्टो के नुक्सान पर दूसरे वर का खेल जारी है जस्वी एले बन फाइवन फाइवन टेम टेम टॉस्क वाने के बाद पहले बले बाजी करती वी एक वी रमान कि दूर से खेला है बाहरी किनार और गेंद निकल गई है गैप में चारन मिलेंगे प्रती निदी गेला दिली चाथक ताला तायश पाल माली के लिए उच्छाए ज्यदा थी बला जब आप जोर से घुमाते हैं तो यह रिजल्ड आता है राना रहे हैं जरूरी नहीं रन किस तरह रहे हैं जरूरी नहीं रना नहीं जरूरी हलांकि बहुत तेज आउट फिल्ड है गेंस रख गई नॉनिस्टॉप बॉंडरी के बाहर चार रख हलांकि शॉट थर्ड मैन का खिलाडी भी काफी फाइन खड़ा है फ्लाइ स्लिप में वहाँ पर फिल्डर मौचूद है विकेट कीपर और उस खिलाडी के दर्मयान से गिन निकल गई थी और वाइट गेन पर बल्ला फेक दिया था रोहन बाबरे ने इस बार एक्रोस दे लाइन खेल दिया है गेंजारी ये डिप मेड विकेट और डिप स्क्वेर लेक के दर्मयान फिल्डर दूर से आते हुए अनलाइस करें लेकिन विक्टू का जो डिपार्चर है वो थोरा सरदर्द बनता हुआ यहां मैं बामड़े की तारिफ करूंगा एक युवा खिलारी है उनको उपर बेजा है और बहुत अच्छी सोच से और बहुत अच्छी डेरिंग से वो बल्ले बाजी करें कल देरात हम लतीनों मैचेस में अच्छी बल्ले बाजी की एक अर्दश तक भी जड़ा उन्होंने बल्ले बाजों का वैसे राज रहा है सिद्धिक इस टौर्णामेंट में अभी तक पांच बल्ले बाज हाप सेंचुरीज चड़ चुके है और अगर हम बात करें पिंपलगर के गेंद और किया था जी हा लेकिन उनकी भी मेहनत पर पानी फिर गया उनकी टीम वह मुकाबला हार गई भावाले बी टीम अपना पहला ही मैच हार गई और टौर्णामेंट से बाहर चली गई सोनार पाड़ा की विरुत अबर ठाकुल ने कमाल का प्रदर्शन किया था सोनार करते हुए पंद्रह रंस जिसमें उन्होंने दो चके जड़े पेट ओवर्स में और उसके बाद चार विक्टी भी चटकाई भावाले भी गई लेकिन गोटेगर भी है वाकलन जैसी मजबूर टीम को चारो शाने चीत कर दिया और क्या बल्लेबादी की अमित आतिश बांडे ने अगला मेंच मेरे कहल से हमारे टोर्णामेंट सम्राज दया मातरे बताएंगे क्या उद्योग पती का मुकाबला होने वाला है या सियार ग्रूप करोड़ पती गुरूप खेल की शिर्वात हुथी हितेश केनी का और इस गिरॉंड का चोली दामन का साथ है पिछला केंद्री ए राजमंतरी चशाक और ठाकुर पारा को आठ रन नहीं दिये लास्टू लास्ट सीजन में लास्टू लास चीहां आठन डिफेंड किये थे उन्होंने पहली गेंट बैक फूट पर गये क्या कमाल का पंच किया है बैतरीन कवर ड्राइफ अल्टाप शेक के बले से चार रन यह स्ट्रोग देखने के बाद कौन कहेगा कि यह टेनिस क्रिके खेला जा रहा है ऐसे लगा कि कोई अंतरश्ट्रे मैच हम देख रहे हैं क्लासिक शॉट बैक फूट पर जाते हुए जोरदार पंच डिप पॉइंट पर फीडर मॉचू ते लेकिन उनके सामने से निकाला ग्याब डूना और चारण जबर्द स्ट्रोग अलताप शेक के ब अलताप शेक काफी सारा एक्साइटमेंट लेकर आते हैं जब भी मैदान में आते हैं अलताप शेक एक गुटना नीचे टिकाते वे स्विच इट किया है स्लॉक स्विप किया उन्होंने रिवर्स लॉक स्विप और कमाल की टाइमिंग डिप एक्ष्टर कवर बांडरी के ब बहुत ही टच में यह शॉट कभी उनकी टीम को सोने नहीं देता है तो कभी अपोजीशन को लेकिन पूरा भीवंडी तो उनका फैन है इस पर बैक फूट पे गया है फिर पंच किया है फिर गेन कवर बॉंडरी की तरफ जा रही है अपकी बार गेन को उठाया है इस वीच तो रन पूरे के हैं अलताफ शेख ने मैच को बना दिया है कबाल के खिलाडी है ना सिदिक जालताफ शेख और तो डॉक्स शाट्स भी उनके उतने ही परीपक वह नजर आते हैं जितने वह स्वीचिट शांदार तरीके से खेलते हैं जबर्दस तरीके की बैटिंग करते है है आलताफ शेख और अब वाकर मीचे खत्रों की खिलाडी खत्रा साबित होते हुए मान कोली के लिए कि तेश के नहीं फिर स्वीचिट किया है कोई खिलाडी नहीं है गेंड़ पॉइंट पर चार रन कहीं है ऐसा तो नहीं कि कमजोर करीपे वार कर दिया है ऐसा कहा जा सकत है यहाँ पर क्योंकि गेंडबास के पास उतना जादा अनुभाव तो नहीं है और अनुभाव की कमी गेंडबाजी में छलक रही है यह कमजोर गेंद थी काफी धीमी गती से गेंद आ रही थी और थोड़ी पीछे रखी वी गेंद थी पहले ही स्विचिट के लिए तैयार पर आ चुके है टिम का स्कोर 32 रंतीन विक्टो के नुकसान पर किर्केट में चीजे बदलने में समय नहीं लगता है अच्छी वापसी अच्छी वापसी रूम मना के खिलना चाते थे अगली दो टीमों को टॉस बॉक्स से जूर जाना है कल्यान डोमोली उद्योग पती 11 औ और भीवंडी उद्योग पती 11 दोनों के कैप्टन सी आर्ग ग्रूप मुकाबला हम कहेंगे फ्रेंडली मैच इस सीजन में कहीं ना कहीं हितेश केनी को बहुत ज्यादा किंदबासी मिली नहीं है ओभी एक कारण हो सकता है लेकिन वापसी कर रहे है ओहो अपकी बार गेंध इतेश के नहीं है अला कि भ्यूंडी तालुका में सबसे कम उम्र में तो हम नहीं कह सकते है लेकिन लगबक कम उम्र में शिरवात की फ्रीट है अलताप शेक सामने है स्विंग किया है कारपेट के जरी आउट फिल में गेन पहुंची है एक रन दीवार बने हुए हुए वहां पर आतिश माली एक रन से ओवर समाम तो होते हुए तीन क्यूंकि पांच-पंच ओवर का मुकाबला है और स्कोर है चोंती सोच तो यह रहेंगी कि पचपन और अलताप शेक यह दिया आखिर तक खेलते हैं तो वहां तक टीम का टोटल पहुंच भी सकता है स्थिती में काफी सुधार हुआ है पहले दो वर्स जो थे पावर प्ले के वर्स गेंदवाजों के पक्ष में रहे थे लेकिन पीसरे और में पलट वार किया है आलताप शेक ने क्लोज कैमेरा आना चाहिए कमाल की ड्रेसिंग भी है उनकी दोनों कैप्टन से रेक्वेस्ट है कि आपको टॉस बॉक्स से जूर जाना है कल्यान डुमुली उद्योगपती एलेमन और भ्यूंडी उद्योगपती एलेमन के कैप्टन अगला मुकाबला एक नुमाईशी मैच रहेंगा इस केंद्रिये राजमंतरी पंचैती राजचेशक की शिरवात भी नुमाईश मैच से वी थी कल्यान डुमुली गिरामिन स्टार और भ्यूंडी गिरामिन स्टार के बीच रनो का और विक्टो का कारोबार करते वे नजर आएंगे अब सारे उद्योगपती अगले मैच मेच अच्छा गुजरता हुआ ये मैच संघर्ष देखने को मिल रहा है गेंद और बल्ले के बीच में इंदी पिश्माली ने गेंद बाजी की शुर करवाया उसके बाद परिश गुराट करने एक चका जरूर जड़ा था लेकिन अगली इंपर उनका भी काम तमाम कर दिया अधित्य बोहिर वन डाउन के लिए थे सिर्फ एक्रम बनाने के बाद अधित्य भी आउट वे इसमें रन बनाने का उसर तक ग्यारा दश्मलो तीन तीन रन प्रती ओवर जस्वी इलेवन फाइवन फाइवन टिम बिवली अताप शेक बहुत अचिट टच में दोसों के स्ट्राइक रेट से बले बाजी कर रहे हैं दो चौके जड़े हैं और एक सिक्सर विनित माले आकरमन चारी रखते हुए यह एक चुनाव वहाँ पर कैप्टन को करना था अब आनकोली टीम के सिदिक बाबे या फिर दिपेश माली या फिर विनित माली लेकिन विनित माली पर भरोसा जयताया गया है बढ़िया गेंड यॉकर लेंड पर रखी वी गेंटी एन वक्त पर अपना बल्ला नीचे लाते वे अपने स्टम्स को बचाया है अलताब शेक ने कमाल की गेंड कमाल की गेंड स्विंगिंग यॉर्कर था टोक रशर थी ओमाइग वाड़ बाल गजब की गेंड विनित इस बार थोड़ा सा खीचा अपनी तरफ गेंड की लेंड को गती में परिवर्तन किया चकमा दिया बैट्समन को बहुती बेतरी गेंड बाजी यही खासियत है विनित माली की देखिए पिछली गेंड स्विंगिंग यॉर्कर थी यह गेंड पीछे रखी भी थी और शाप इंकटर थी अच्छे बले बाज इनकी कटर को परक नहीं पाते है यही खासियत है विनित माली के इंड बासी की इस बार अंदर की तरफ लेकर आये है शरीर पर लगी अपील हो रही है अंपायर बता रहे है कि हाइड जादा है लेक वाइस का इशारा करते हुए लेवर बैटिंग इस ए ख्लेवर बालिंग फ्राम विनित माली विवंडी उद्योग पती एलेवन की कैप्टन और कलियान को मुली उद्योग पती एलेवन की कैप्टन लास कॉले आप दुनों को टॉस बॉक्स से जूड़ जाना है सही फैसला वापर अंपायर राम पाटोले का गेंद थोड़ी सी लेक्सितम की तरफ जुग भी रही थी और उचाल काफी जादा था था थाइपर लगी थी उपर रूप से स्टम्स को मिस करती गेंद लेकिन बढ़िया ओवर घटता हुआ अभी नितमाली का पहला और भी उनका लाचवाब रहा था आठरन देकर एक विकेट चटकाया था इसबार छोटी गेंद फोर्स किया है डाउन दग्राउंड के दवा में फीलर दूर से आते वे ल लेकिन शॉट इतना जबर्दस है कि मुझ से निकल के आऊंगा विनित के भी बाबरे अधुट शॉट थोड़ी सी पीचे रखी वी गेंद और उसको सामने खेलना इतना आसान होता नहीं है आड़े बैट से सामने प्रहार करते हुए टाइमिंग लाजवाब थी रोहन अगला मैच पांच पांच और का रहेंगा नुमाईशी मैच फिर से मैं लास ओफिशल कॉल दे रहा हूं विवंडी उद्योग पती एलेवन और डूमोली उद्योग पती एलेवन की कैप्टन चौता वर चरह आपको टॉस बॉक से जूर जाना है बने रही हमारे साथ पैसो कि रहेंगी बर्साथ पूर्चा जो समने तो चारचर शिटकन चासिल यस चारचार ओर का रहेंगा सही समय पर आपने वर्स पूरे करती हुए मानकोली टीम चुटी गेन पूल कर दिया गे नवा में है कोई मौका नहीं किसी भी फिल्डर के पास घजब का पूल शॉट छे रन सिर्व बल्ले बाजी नहीं कर रहे हैं बलकि बाकी बल्ले बाजों को भी सिका रहे हैं थोड़ा लेट खेला था लेट एंड ग्रेट खीच के मारा जबर्दस पूल और पावर्फुल यह सिका रहे हैं कि गिंदू का चुनाओ करके शॉट खेलना चाहिए जहां इन फ्रंट आफ स्क्वेर उन्होंने यह पूल शॉट खेला है मेडविकिट की दिशा में पूल शॉट खेला है एक तेज गिंद बाज की विरुद इससे पता चलता है कि कितने आत्म विश्वास के साथ बल्ले बाजी हो रही है और कितनी जल्दी गिंदू की लेन को ताड रहे है अलताप शेक चारोर का खिल समाप्त वारं संक्यार तालीस तीन विक्तो के नुक्सान पर टेम विवली टीम बिलकुल सरदर्द अलाकि दिपेश माली का बढ़ गया हूंगा क्योंकि आरतालीस रन आए चारोर की समाप्ति के बाद डेत वर बच्चा है और गेन अमाम इस परदाओं में अच्छी गेंदबादी की है अभी तक कितने रन की परटनर्शिप हुए एकतालीस रन की परटनर्शिप और दोनों बल्लेबाद कमाल की बल्लेबादी कर रहे है नौ पर गिराता तीसरा विकेट 49 रनों की साज़दारी हो चुकी है चौते विकेट लोंगाप के खिलारी अलताफ ने एक ही रन लिया है इस ट्राइक अपने पास रखा है और यह बूरी सोच बिल्कुल भी नहीं मानी जा सकती है हाला कि रोहन बाबरे भी अच्छी बैटिंग कर रहे है लेकिन इस सिच्वेशन में अलताफ शेक से बेहतर किलाडी शायदी को हो सकता है और बिल्कुल आखी जम चुकी है उनकी शांदार पारी केल रहे है अलताफ शेक जस्वी एलेवन फाइवन फाइवन टेमोली का स्कोर एक कम पचास अलताफ शेक चोबीस पर खेह रहे हैं फुल्टास गैन मिडाप को उपर लाया गेल लागा पांडरी के बार चा शुरुआत काफी निराशा जनक रही थी नौ पर तीन विक्टे गिरी ती यह दीमी गती की गेंती लेकिन फुल्टास बनी फिल्डिंग में थोड़ा सा बदलाव किया गया था लॉंग ऑप पर जो खिलाडी थे उनको अंदर बुलाया गया था और उसी फिल्डर के ऊपर स अलताफ शेक के लिए उनसाइड में शॉट फाइंड लेक और तीन खिलाडी बाउंडरी पर डिप स्क्वेर लेक डिप में विकेट और लॉंगान शिवम फिर सुईचिट किया है फिर गेंगे अप में फिर गेंग चली गए स्टैंड में छे रन क्या बल्ले बादी कर रहे हैं अलताफ शेक मूट बना दिया है खत्रों के खिलारी ने फिर से फिल्ड प्लेस्मेंट को देखते वे यह स्ट्रों खेला गया है बहुत जल्दी अपन 34 पर बल्ले बादी कर रहे हैं खत्रों के खिलारी अलताफ शेक इस सीजन में और 50 रन की पर्टनर्शिप भी हो चुके इस सीजन में अलताफ शेक का जो किर्केट है वो जबर्दस है और पॉंसर थीखा जवाब दिया है शिवम ने तुरंती रिविव लिया है वहाँ पर अलताफ शेक ने अंपैर के फैसले को चैलेंज किया है देखिए मुझे नहीं मालू मैं कि यहाँ पर टीव अंपैर का निर्ने अब अंतिम निर्ने क्या आएगा लेकिन रिविव तो बनता है क्योंकि अंतिम ओवर चल रहा है रिविव है आपके पास तो रिविव लेना चाहिए और लिविव लिया है अलताफ शेक ने क्योंकि अब सिर्फ तीन गिंदों का खेल शेश है देखना अभी टीव अंपैर का निर्ने क्या आता है ऑन फिल अंपायर के फैसले को च तैयार हो गए है आप भी तैयार है यह वाइट बॉल मैट्समें के रीच के बाहर वन फुर्दी ओर का इशारा भी आता हुआ एक रन इसकोर में आता हुआ साट रन और देखियो हुक्षाट खेलने के लिए तोड़ा सा उचले भी थे वो जंपिंग हुक्षाट खेलने का प्रयास कर रहे थे फिर भी गेंद उनके सिर्के ऊपर से चली गई थी उच्छा दिया है तीर कमान से जामिला असमान से चंद्रियान की आतरा पे भेच दिया शिवा माली को वड़ा स्टोक डाउन दीक्राउन फ्राम फेल्डेस कस्टमर अलताव शेक अबीबी दो गिंदे पारी में शेशे इस बार बिल्कुल सामने चका जड़ा है अलताव शेक ने कुल मिलाकर उनका चौता चका और 40 पर पहुंच चुके है के बल सूला गिंदो का सामना क किया है एक बहुत ही लाजवाब पारी खेलते वे अलताव शेक जब क्रीस पर आये थे तो टीम की स्थिती काफी नाजुक थी विपरित परिस्थितितियों में बल्लेबाजी के लिए आते अलताव शेक लेकिन मैदान के चारो तरफ शॉट्स खेलते वे स्वीच इट कमाल क किये हैं और स्वीच इटों वाके में स्वीच इट रहे हैं क्या अर्देश्च तक बनाएंगे दो गिंदे बचिये चालीस पर खेले हैं खत्रों के खिलारी अलताव शेक आफिस डाम के बाहर कोई स्ट्रोक आफट नहीं किया खुष से नाराज हैं लेकिन भूल गए कि दूज से दई एक बार बन गया तो फिर दई से दूज नहीं बनता है लाहिन को जज नहीं कर पाए वहाँ पर एग्जेटली शिवम फिर स्वीच इट किया है फिर गेंगे अप में एक्स्टा कवर बॉंडरी पे चार रन अगर अलताफ शेक की बल्ले बाजी आपको भाग गई हो तो टालिया होना चाहिए इस खिलारी के लिए चम्वालीस रन वाट अमेजिंग इनिंग वाट इंक्रेडिबल इनिंग इन प्रेशर सिच्वेशन चार चौके जड़े और चार चके केवल अठारा गिंदो में नाबाज चवालीस रनों की शांदार पारी के लिए है अलताफ शेक ने और रनों का अमबार लगा दिया है कुनाल दाते सर और जब खेल की शिरवाद भी होंगी तो कमेंटरी करेंगे कुनाल दाते सर और उनका साथ निवाएंगे विशाल पाटिल इस ओवर तो यू, Mr. IPL, Sir कुनाल दाते झाल दाते सर और जाते सर और ग्वर यू, Mr. P. खर चाइश केनि सहे ब्रस्धी कांची माई शिवन भूईर केलेश दादा आपले सर्वान विनेंथे आपन यह आमचा टॉस बॉक्स मदेख सर्वान चो ऊपस्ती ते Ukraine वील्य चोपित हिरें अपलेस अरूच आति स्रुपलेश कीणिदा टॉस करो वासुशेट और मुर्ली शेट मात्रे ये करनदार आहत दोड़ी टीम चे सब्सक्राइब करते टॉस एवन जोड़ी कॉल के लिए वासुशेट अन्यानी एवन जोड़ी साले टॉसी दी जिंकला है सर्व मन्यवरान से मनपुर्व का भार चार ओवर्ची मैच है कैप्टेन ही थांबा मन्यवरान से अभार अपन वैस्पिता वर विराज मान वा वासुशेट सरोप्रत माजर वर आहत टॉस तुमी जिंकला है चार ओवर्चे या मैच मदे टॉस जिंकला है निरने का गयाल अनि का वाट समूर देखिल कलें डूमिवली सोनर पाड़ा चोले गाव परिसरती लाने को अध्यूक बदिया है तेंचे विरुद्ध तुम्हाला खाया से तुम्चे मित्रसेथ फिल्डिंग गेनाचे ने गेतले कित परें रोका लेना किती अर्थी कुला डाल होना रहिए मैंस मद्स तुम्हाल रटे बुगा अध्यूक अधा कोन अधा अधा तैन्वी जिंका वाशा मला वाट तिन वर्षी एले लगा था यावशी जिका वासा मला वाट ते तलावासुशेट ने कुप संगली प्रतिक्रे दिलीलिया है मुर्लीशेर मात्रे माजार नाहांच वासूशेउची भेनिवाद माने संप भी इनुटार फेशेयं तुम्हा घ्र वाचियोग गूएयरें तुम्हा एक उर्भी और स्वर्स सभी ईल्ब ऑडोन मुह तुम्हा कह्ना था, इंद्दें करेंड नर आका देंक हुझेग फुटक तुम आला नूंसिपका सवात्तों आएवं जोडी एजो धूंसेट अनला दोन दूद्ध भाज जो धतर है तेज आपने अम डेम स्परदा रंग जोडी सांगा मतनिस परदा यंद महाराश्टरा याज लिया इन वर्शे कि वेट हैंता हैं जरला धेश्टाव मारा सकते हैं यह प्रद्धिन एवन जोड़ी निलेश पाटी लाने सुकेश डाकी जाब पद्धिने तुम्हाला इते बोला हुतात एक मेजवानी अस्ते त्यान अंतर एक संगला सामना प्रिक्षिने सामना तुम्चाटीक है नसाटी मेरेत होता तुम्ही काय मनलता अंच बद्दल यहाहा थे नेवी तेन ङुजन तंगले गरता अनी तेन दा नेक्स लेवल दस्तो अता यह टमलते बोलतात कि भारतात एक नंबर है पंते वीशेथ आपल पूर्ण जगात एक नंबर रहेला आगाला अे जगात एक नंबर होईल आपक्षा है टॉस उक्तर जालेवासूशी तै प्रतम शित्रक्षन करना चाने तेंचा मांदेमा तुन गिने तले जाओ ये कॉमेंटर बॉक्स वदी दनिवाद अप्रतीम शुर्वागपाई बांवर्थ हर्दम खेदार फोटका सोगार चान आंजुर का वार्ची आइचान आपटे बेवान जोडी लाइचान चान आपटे लाइचान आपक टाखी निलेश पाटे लइचान चंडली सुर्मात राख ले तक दिर मालीशा बात मतन अगदी पकलास बॉल बढ़ती हाँ जाओका रला अधिए फटके सदाच अगडिला में अधिकल गर्जेसा हाफ फुल्टो साहे समोर्श अधिशे ने मीड़ों लाच अगली फिल्डिंग एकाच अक्षन ने थ्रो कमिनिकेशन चाभाव अधिए घडले काई यश्पाल माली रन आउट चास्वरूपा माद आता डगाउट चा बटकी लाच अग्यों अधिकल आनी मोटा अधिका टीम मान को लीला अफडन आज बाद पहाला मिलाली कि रन ग्याइची आखे बट शिवर्चा मोमेंट लानकार लगेले अनि ता जुरा बर्ती हा पकिला दक्का लागला रिफार मुटा दक्का करना चादिव समदेजर अपना पाकले या गोदर जिवा मिधाली स्पूर्स वडगर समुर्ट तर्मान अपन इते करत तेंचा मात्यमात तुन मानकोली चा क्रिडांगाना वर दर वर्षी संपन होत असते अचे सर्वान चे लाड़के जिग्या दादा बंजेज गनेश केनी सहिब यांचा सर्मान आमचा मुख्य वैस्पिटावर इते केला जाइल बिवन दी नविन 40 प्लस चे अद्देक्ष देकिल आहे तानी लेट कभीर निलमल ट्रोफी मदे जे तैनी भाशन केलो ते प्रचंड वाइरल रहीलो ता अगदी मरातुन बोलनारा से वेक्टी मतव आहे जिग्या दादा येंचा सर्मान इते केला जाइल अगदी प्रेमर सुझा से वेक्टी मतव निलश पार्टी लेवन जोडी चा मादने मतवना सर्मान आमचा मुख्य वैसिटवर इते होतोãy या कला जाइल नाप मला देखेल सर्मानित केला जादें अपले ही सहर्श स्वागत इन बिट्वीन माईदनाचा तमादे घडले दूसरा दक कालागला ता विनित माली देखिल्टे गाउट चा दीशे ने जाला सनमान होतो है कैलाच माली सहेबांचा अपले ही सहर्श स्वागत कैलाची माली सहेब सुस्वागतम यानंतर अद्धिश युवा अशे सर्पन्च मानकोली गाउचे शिवं भोईर यान्चा सर्पन्चा अपन सर्पन्चा आपन सर्पन्चा आपन सर्पन करावा यानंतर रजनीकांची माली माजी सर्पन्च तथा तेंचा मिसेज देखिल उपसर पन्चा आइलेल आहेत तेंचा इस सनमान हमचे मुख्य वैस्पिटावर होईल या रजनीकांची माली सहेब अपले ही सहर्श स्वागत अने अपलेला ही यास पर्दे मदे सर्पनिन किले ड्साइताँ बंफीदयी कि अखतिना dependent अग्रेश चाहितन रुपेश मात्रों संहे नती ह idé है कि अधिक्सा रूपेश मात्रेस है या जर्च सण मानेगेवाए थालाज़ीए पिंद डूसलो सभी सेम मोरीलाहए नखिम पो कें यालाय। रुपेश मात्रे साहिप अपलेई सहर्च स्वागत रुपेश मात्रे यंचा सन्मान हमचा मुख्य वैस्पिटावर निलेश पाटील यंचा उपस्तिती मदे होतो है ये समाच्छा दीशेने जव्यानी अत्ता हमाइदना चात्मा तीसरा दक्का देकिल लागले तो दीकिल रनाउट चास वरुपा मदे तक्दीर माली अता बादू उताईल फार खराप सुरुबाद इतना पाहरा मिलाली करणिया पक्ला शट्का मदे तीन धक्क्या आता पंद लागले तीदेकिल तीन चांगले फोलंदास बाद जाले तामदे येश्पाल माली जने असा दिवास गाजवला जने 64 इंडिविज्वली नौट बनावले उता तूदे कि लगडी जीरो पर दीवास जाला तेन अंधर प्रकिल कि बास जाले विनित तान अंतर हती इसरा दक्का अता रनाउट चास वरुपा मदे लागला तक्दिर माले अता बाद जाले पकला शटका सखेल दिगिल समापते जाला पास दावाद आउफल्का पर दी तीन विकड केले ता इनरा चार उबर मोदे जरपन समी करना सा विचार किला तरि इतना शुल्ल कस्तिल जिंकना सटी 66 दा मैंच आब शक्ता अनि माकसा शटक कुर्ण पने दाखोने अताले जाब पद्ध दिने इथे खराब बैटिंग के लिए बैटिंग करतास्तना तक्दीर माली यश्पाल अनि विनित फलंदाज लुकर बाद जाले जैश्पाल माली यन्नी सर्वात मोटी धावसंक्या उबारली सर्वात वेगवान अर्दश अतक नोंद उलो तैना अपैश आले पर टेनिस क्रिकेट वर सद्यास पर्देच टेली कास्ट होता है आज अनिकीन एक महत्वाची रात्रप एक वीरा मानकोली चासमोर एक मोटल लक्ष ठेवले जस्वी 11-5-1-5-1 टेम्बेवली कडून एककतर दावांच चारु बरमाद याता सासाच्ट कराई चाहे तानी सम्मी करन अतना तोड़ डिफिकल जाले करन शुरुबात माटर करे दूती बड़ सुरुबात खराब राखीली बड़ अजुन दिखिल प्लस पॉइंट का है कि दिपेश माली से न बाक्की माईदना चाहते आतिश अनितांचा सम्वेत सावर बाहित दूसर शटक पकिलाज बॉड़ तोड़ सा वर गेला अनि जया अंतर कापाई सा उता स्क्वेर लेक मांडर लाइंचा देश ने थे कापता लेला नाई है एक्शन रीपले फुल टॉस बॉल माक्सा पाई वाकवला अनि त्या प्रेतना में देफक्त दोन दावा मेरता न देश तैत फलंदा सावर बॉल दर्मान लिव केला सुड़ूं दिला दर्मान दिशा खराब आखे अनि खेने का तरिक तरन दर्मान तमिला दाउंफुल गता आठ वरती मुटे फटके आ चरना वरती खिलाड़ चिया है करन एक्वेशन रपन पाकिला ते रजुन देकल तेवी चिंडुम वरती तरी अधा समस्य अडशनी वाड़ चलेले आहेद करन सौरब माली चास वरुबा मदे हाचा उता दका तीन बॉल खेला होता फक्त दोन धावा केला होते तेचा मोले दबाव बनत होतानी आखेर स्रीफ शोट मारने चा प्रेतना मदे जमल पास पॉलिंग स्रीफ होता आनी चारी म पुडे टाकला नी फलंदास बात व्यासे पेटावर अपन पुन्नायक दा पावनें चास अनमाना कडे वलता होता अपले मदे उपसी ताहेद टेमबवली चे समास्य वक सनमानी अकुमार गोराट कर अपला सनमाना मी याठीकानी करीता होत एवन जोडी चा माद्दे मतुन अपन तेसा स्विकार कराव अशा पलेला विनंतिया है सनमान ये कुमार पाटिल्ला साहिबन ना विनंतिया से लपन आपन पावनें चानमानित कराव जंसा शन्मान होता है तेंसन आवड यह कुमार आए यानि यंचा हतू शन्मान वता है तेंसन आवडे खिल लोग्कानी जोडू नली नाहे नीवक्ट है निवेल संगह मैदने के लिट है तंगलिग इंज एन्गी अपिर गयर जाता है जाता है साइवन देखान के लूडमित साखवर्थी फॉरंदाजी करना सटी एताथ प्रेशर पूर्न अपने फॉरंदाज नवर्थी हाफ फुल्टोस्टाग्ला ओन साइडला फटका जबर्दास फटका बेनिफिट गेता साना या बोल्टा शटकार नो बोल देखिल गोशीत करना तालेले तो बेसाथ अवा मिलती आले आले आशी मेजवान निम्ला लिये फलंदास दीपु माली ला अनि दीपु माली जोपरिंत मैदाना मदे तो परिंत काई गडू शक्ति या बैच मदे फुल्टोस होता तो देकिल वेस्टाग्ला अमरी पेक्षा जास्त उंची ने टाक लेला बॉल राइट डिसिजन अनि बरोबर शटकार इदे टोकला अनि तरी देकिल डियारेस से वापर करने ताले बोलिंग करनारे टीम कड़ून यह से टीजनों बॉल अधा करया अरता ने इतने मोमेंटम चेंज हूँ शक्ते मोमेंटम शिप्ट हूँ शक्तो है करना साथ दावा दर्माडी ते मिलालने आता हाँ फ्री हिट सा बॉल अधि डियारेस देखिला अधा मिलनार नाया बिकॉस अरबड़ पाकिल नो बॉल फ्री टिलेवरी फ्री हिट परती देखिल ड्राइब अपलाला फटका पहाला मलतुवा ता काउफ फेस मदे फोल्डर आखित पहला बॉल वर शटकार मारला नंतर सिंगल गेतली टीम ची दावसंके स्कोर बुड़ वर सोड़ा धावा समीकरन सत तेने बदलताना अपलाला पाहला मलेल सो परिंतमाईदना मदे दीपो है आतीश ला देकिल नावा प्रमने आतीशी खेळ करा वला गिल जाब अध्य दिने होटेगर चा आतीश ने फलंदाजी केली ते अगदी तसाच खेळाता आतीश माली करून अपिक्षित आहे दीपो माली चा बरुबर ने गोलंदाजी मदे सकेंड ओवर मदे सोहम पाटिल गोलंदाजी करतो एक भीमर यागोत तेने टाकला है यावला इस ड्राइवी साफ़ाट का फुल्डर आखेद डीप मादे कवर रीजन मड़ती इस सिंगल इतली केली दूसरी साफर इतना होनार नाई या अग्दी बरुबर उल्लेक केला करन कुटे ना गोड़ या माच मदे लक्ष आखे त्याता जरी इतना पार कराईसे जिंकाईसा आखे त्या दोनी एंड्स नमी मादें चांगली बाटिंग ओना गरजेचा पन जास्ती जास्त स्ट्राइकिंग एंडला अन्ने गरजेचा आहे दिपु माडीला अने त्याचिर जी भूमी का आहे आती शितियक दिस पश्टै सिंगल डबल जास्ती जास्त गयला पाईजे दिपुला स्ट्राइकिंग एंडला अनायला पाईजे समुर्चा दिशेन फटका ता लंगल ना देखिल फिल्डर उपसी दाखित एक सिंगल मिलल तैचा बक्षा जासा मिलार नहीं है एक नोबाल जरू अला पर तैन अंतर अपन मनुशक्त की सोहम पाटिलचा कमबाग जाला सोहम ने तैचा नंतर संगली गोलंदाजी केले नी विशेश मंजे जोर लावत जी उर्जा दिस्ते ग्रंटिंग साउन जावला बॉल रिलीज करतो है त्यावला एक आवाज नक्किया अपलाला पाहला में तो तो तैचा अगदी मुखा तूने तो मंजे ग्रंटिंग साउन अने जावला हाँ अवाज दुमदुम तो या क्रिडा नगरी मदे उर्जा जोर लावत अस्तना गोलंदाजी मदे सोहम पाटिल यह विले संहीला इना डॉट बॉल दर मडे इतने तो आने शाप्रकर इसर अपन पाखिल यो तर्य दोंशटकां साखेळ दिखिल इतना समाप्ते जला दोंशटकां जा समाप्ति नंदर धाव फोल कापलेला पाहला मुडल अठ्रा वर्तिया अने विकेट अतापन तकिल चा दोंशा खेळी दे संपला तीसरा शटका मदे गोलंदाज बदल्ला जाहिल परंतो अठ्रा बॉल मदे त्रिपन धावां चा वश्रकते अठ्रा बॉल अने त्रिपन धावां मैच ओन सामने विदे जोपनें त दीपो है सर्वकाई शक्या है पावसाली रबर बॉल खेल दस्ताना खेल दाकोल अउता तेचा मोडे चर्चे मदला क्याड़ू आहे ग्रामीन क्रिकेट मदे देखिल मोठन आवे मानकोली चा विचार केला तर यश्माल माली तेंचे बंदू तेनी आज कमाल अच केली फास्टेस अर्दश तक तेनी नोंदवल सहा बॉल मदे सह शटकार मारनायाचा विक्रम केला आच्यास दिऊशी भारत रतन सचिन रमेस टेंडूल करेनी पहिलांद दोंचे दावा केला ते गॉलेर मदे आइटिंग अने तेचान अंतर 2015 मदे क्रिस गेलने द्वीश तक वल्ल्ड कप मदे पूरुना केला होता पाइवर टाकला है लेक्स्रम चा बाहर आहे अंपार चाहरा वाइड बॉल तेरिक तरन दर्माने तो मेला यानी सब्दा चगडे लाइका चंगले गूशी चापन लेकिला की दिपेश दिपू जो परंद आहे तो परंद मेमान या माच मदे आशा पेक्षा जागरू ताहे तीम मान को लिचा करन हा एक में फरंद आजा है जो इतना प्लेट वार करूश शक्तर हा बॉल अतीशे संगला लाइन वर्थी अपिल देखील इतना केली गिली बठाइट है आटोच मुद्दा सावा कारन फक्त गोलंद आज नाहीत रम्चा कॉमेंटरी बॉक्षा समोर अस अनि हाँ फटका हवे मदे लोंग ओफ लाफ फिल्डर जिवाची अकंता के लिए लोंग ओफ लाफ भेद दसाना बॉल थेट पाट अवला बांडरी लाइन शा बाहिर शटकार संगला टाइमिंग संगला फटका दीपु आहे तर सामना जीवनत आहे असमरेला हरकत नाही है तोड़ासा पुडे मिलाला आहा बॉल दीपु साथी अनि कैच इट सा कॉल जरूर होता परतु दीपु ने आहा बॉल फेकला लोंग ओफ चा वरुन सहा दावान साथी राममाली साइब एंचावती ने देखेल सुबेच चा आलेले आहेत एवन जोडी साथी जा पद्दती अनि आयोजन केले निलेश पाटिलानी सुकेज ठाकी एननी अस परदेच अनि इते मातर दीपु चा पाट मदून सीक्सर टीमची दावसं के पुडेच आते सोडा बॉल आनी सेचा इस धावा अडिक संगला फट कावन मनुशक तो बट लंगोलना ता फिल्डर उपसी ता है दने शाथ कुनाल सर बर्पुर सरा फटकेंच आपशकता था समी करनी आचेंडू नंतर सरा बड़ पाखिला तर पंदर आमादे पंचे चालीज जाब पद्दतीनी फलंदाजी सद्या मैच ओन है और दुसरे बाजूला मी मगाशी देखिल उल्लेक केला फलंदाज आतिश खेड़ताना देश्तो है तेची देखिल भूमी का सपस्ट है जास्ती जास्त स्ट्राइकिंग एंडला अने ला पाईजे दीपु मालीला आनी मध्यन तरी एक दोन मोटे हीट तेच अक करों देखिल अपिक्षित अस्तिल रिड्राइव केला वाइड़ फुल लें दिलेवरी होती आता मिमान योग्य लाइन लेंद वर्ती गुलंदाजी होता है या गुदर जो शटकार आला होता तोबी स्लोट मादे होता न ताचा मर्थी दीपुने प्रहार केला बट प्रहार केला फ्लिक्स हाफवड का काउफेस मादे फुल्डर उपसी दाहे एक सिंगल मिलाल ताचा प्रेक्षा जास्ता मिलार नाई है अथा कंट्रोल मिमनें गती सुबाद निर्यांत अनुशासन या गुष्ट्य आता प्रतिक पाटिल चा उलंदाजी मंदे पहला मिलता अथा एक्वेश्यम फार कडिन तेरा मादे त्रेचालीस तेरा बॉल त्रेचालीस दावा निदोनी घ्याडू एक मेकंची चर्चा करते टीम मिटिंग्स अध्या होते मातर बैटर चादर मैं हाई बॉल ते उड़ाच महत्वाचा या मैच द्रुष्टिकोना तुन अथा बॉल तेरा मादे त्रेचालीस दावा एक्वीरा मानकोली बारा बॉल त्रेचालीस दावा ए समीकरन करते हैं पानेची विवस्त कराइचे पानेची विवस्त करते हैं हल्या बल्या ना पड़ला त्यानी मानली नाई हर अपला भिवंडी चे साहे बत नाउगज कपिल पतिल कार्दाज अपला भिवंडी चे साहे बत नाउगज कपिल पतिल कार्द पूस भरारी गरडापरी इतली लोक सभेवरी जनते चाड़ी अडचनी त्यानी उठवी लालाई भारी पूस भरारी गरडापरी इतली लोक सभेवरी जनते चाड़ी अड़ी त्यानी उठवी लालाई भारी कपिल दादा पाति लने ते आये तो हो दमदार कपिल दादा पाति लने ते आये तो हो दम्दार केन neutrी ये राज्यमंत्री पंचायत राज्यशक तुम्ही पहाता है आधरणीय कपिल जी पाडिल साये बहराष्रा सन्मानन अंतरसंपुलन टेनिस क्रिकेट सा बहूमान वाडवनारी 1 में अदविती स्परता तुम्ही पहाता है नेमी चर्चे मदल नाव में अधर निया कपिल जी पाटिल साहे बाणी तैंचा सनमाना साथी दर वर्षी असपर्देश आयोजन केल जात बत्तीस बाइक अनि एक फोर विलर कार अपलला पहला में ते मैनोद्ध सिरीच्या माध्यमा तुनिया सपर्दे महत्वाची राणारे या मैच मदे आता बारा बॉल अनि त्रेच्या इसधावांच अवश्रक्ते बारा चेड़ू त्रेच्या इसधावा माच अजुन दिखिल भरपूर बाकिया करण माइदानास्त माधे दून संगले फ्लंदास अपलाला पहला मिलताथ बारा मधे फोर्टी तरी पॉसीबल तराहद बट्यासाथी दिपू अनि आतीची बाट सलना इतना गरजेशा झाल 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 प्रिशा बिश्या विशार के लाट रिकवारेट इक्वीज पूर्णां का पनास ची सरा सरी इतना राखाईच चाहे इस्टिल अजुन दिखिल में वनें की चेज़ेबल आखे गेटेबल आखे नि पॉसीबल दिखिलाखे बटे पॉसीबल करना साथी दिपेशीब आखेश माले इतना संगली बाटिंग करावी लागिल इसर बारा मदे फुटी तरी चेस करेशात मुझे कमीत कमी पास्ते सहा मोटे फटके इनरा बारा चेंडूम वर्ती निरनाक शटका मदेश्वास को ना वर्थी दाखव लागुलंदास त्यार होताँ गुलंदाजी मार्क वर्थी विश्वास गुलंदास मोनीश पाडिल देरो दू श्राकिंग इन बरती बिपे शाहित पकिलाज बॉल दी पूसाटी हवे मदे मिस्टामिंग माची गोल्डन विगेड मिलू शक्ते स्वाथ मोनीश पोचला अनि कैस देखल पकड लिया अथा पर मनुश्च तो कैस नाई माच पकड लिया कि अधिलो कसारी अशी थाटात होते अधिलो कसारी अशी थाटात होते एंट्री भारी आहे जनते चातो रखवाला तारा माराश मन तो इत्याना कित एक होतीला पने कस अमचा साइब कपील पाटीला हो उन्जा तीला पने कस अमचा साइब कपील पाटीला अनि सुता गोलन दाजाने अगाल केला कि हाँ जेल मीट इपनार मनेश मोनिश तूर परिंधस अंतर कापत गेलाने एक संगला जेल तेने टिपलाए यह मैंच मदे जैश्त्री राम स्टैंड मदे देखिल तुमी गर्दी पहता आस प्रेक्षक आंची तैंसे इस्वागत आ ना एक था बाट सा स्विंग सांगलाए परंथू संपर्क नाई एक टॉट बोल एत्वे दाहा बॉल त्रेचाइश्ट ने डिपू जसा बाच जला तनंधिर अपलेला स्टैंड मदेश यह प्रेक्षक पाहला विलेदो ते ते दिखिल अपलेल जाता ना दिस्टाइश्त क हाटुर प्रेक्षक स्टैंड मधून देखिल प्रेक्षक चांची संक्य कमी जसता हू लगले करांणा भरपूर मोठे समर्त काले होते मानकोली टीमला समर्त अंदेने सख़गें मरेश्वर पाडिल स्टैंड मद ले देखिल प्रेक्षक आता हाओ-लो मानकोली गावाचे दिशे ने वाटसल करता ताने अनकीनेक विकेट गमाव लिये मानकोली चा अनकीनेक फलंदा जाउट उते हरेश वाडिल मानकोली चा अनकीनेक विकेट गमाव लिये तीसरी रात्र मित्रान आपन पातात करारताने महाराश्टासा सरमान तैनंतर संपूर्न टेनिस क्रिकेट सा बहुमान वड़नारी एक में अधिविती आसपड़ता अमजे अड़ता देस केंद्रिय राज्यमंत्री पंचायती राच्छ शक्डुनासार चुवीस तीसरी रात्र चलिस अधाम इंशाव शक्ता है पुर्सबों हासमोर्च अधिशन एफट का हमें मदे लोगला फिलर उपसी ताहे अड़किनिक सफल्दा यह सितना काश्पकर लीगेली अड़किनिक दक्का तालाक तो टीमान को लीला असा हां अमतानिता महानागा बगावार तैंक्यू कल्लें डुम्भी ली उद्ध्योजक अने त्यास बरुबर भीवंडी चे सर्वस उद्ध्योजक अपना ता रेडी राइचे यान अंतर लगे चास फिल्डिंग लावाचे वासुशेट टुबी टॉस इंगला ने टॉस असके अनि हाफ वटका समोर्शा दीशे ने फ्रेंट फूट बरना पूल केला अने कीने इजी कैच अनि अशास प्रगारे इदा विकेट अट्रिक दिखील अनि ही थावन घटस ओकरता चार विकेट है ट्रिक कंपलिट के लिए थेने एक्विरा मानकोली चा अगेंस केलतास थाना के स्पेल पहला मिला ला मेडनोबर विक डिक अट्रिक यार विक टिक उसका माधै पाहला मिला अटा पूर्ण अपने मनुश्वक्तो की आशमना टेम तेम्डी खाट बूली चाहिशा मंधै जसभी इलवन फाय मन फाय में तेम्डी आवने आवणे आज हाँ संग चेलतो एंप इतका चांगला पर्फोर्मेंस देखिल अपले अपले अच्वाम आदेमा दों पाहला मिलेला लास्ट अबर स्पेशली मुनिश्पाटिल्स है शोटक चार विकेट प्लस मेडन ओबर अधा सहाच इंडुमर्थी त्रिचाली जावेंच अबश्यक्ता अबन मनुश्यक्तों कि फक्ता अप्चा रिक्ताज बागी अधिया माच माद है अलताप शेक तैयर होदा लास्ट अबर मद है राउंद विकेट अलताप सा पकिलास बॉल बाक्फुटला जाओं पंच केला डीप अक्ष्ट्रा कबर ला फुल्डर पूसार बट तैना देकिल बीट करून बॉल निकंग साहल समकार केंद्रिया मंत्री का मिल पाटिल साहव तैना शुर्वात धड़ा क्यात पाई जी होती पावपली मंदी धावालेले नायत अचनंत रेस सगले फटकेत अनिकीनिक संगला फटका बैक्फुट पंच अनि हादेकिल बॉल कवर्स बांड लांच बाहर धावा मेतिल इदी चार पंचल अड़ा जीक है लिए का ठुक्ड टा सो का इस लाइच और पेसे पुटे आए थाफू पाउ मदी असुत केंगे माच बाँ शुटे खायम मसा ताहा फुल्सा फटका फुल्ड रहित ऐस को और लांघ इतना घटली जा थेख सिंगल यान अंदर पहाला विसरुनका भीवंडी उद्योजक आयुजक तांच अगेंस्ट अपलेला केलता ना दिसना रहेत कलां डूम्बी उद्योजक आयुजक एक संगली लड़त निलेश पाटिलेंची गुलन दजी पहला विसरुनका उलाटे मक्षय प्रिक्षिने मैच मदे च अब तुषिक मलालो तो सिद्धिक भाबेंची बन पास अजर उपे देचा ते निलेश पातिल याननी दिलेली नसावित शिद्धिक भाबेंची देकल पास अजर उपे जिंकलेले होते दोन बॉल सा उतिस अनि थर्ड मैन लाहा बॉल साल लै पंचान सा इशरा बाइचा चाच उपकार तीस धावा करेचे शेवट चा बॉल वर कराब खेल केला एक्विरा मानकोली ने विशेश मंजेश पैलास डावा मदे अलताप शेख विकेट गमोला नंतर बैटिंग साटी आला खासकरून प्रतीक शुण्यावर आउट जला होता त्यानंतर परेच गोडराट कर सिक्स मारून आउट जला अधित्य बोहिर एक अनि तेच्चान अंतर वन मैन चो वन मैन आर्मी खेला मैदाना मदे रोहन बाबरेचा बरुबरिने अलताप शेख शुबट सा बॉल और या बॉल सो वत हा समना समाप्त अड़ इतना बाजी मारली या माच मदे जस भी 11-5-1-5-1 टेम ने है तो मैने मैनी कॉंग्रेजुलेशन टीम टेम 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 एक विरा सपोर्समान को ली तर या मैच सा मैन उद्ध मैच सा पुरसकार दिला जाहिल अलताफ शेक याला जन्या फ्लातुन बैटिंग करता सना 24 दावा नाबाद केलिया अलताफ टरला या मैच सा हीरो मैन आप दे मैच आनि या नंतर एक्जीबिशन मैच ला पन सुरुवात करतो है ग्रांड इंट्री होना रहे आमचा आयो जक एवन जोडी यानि तेंचाड़